Pension अपने आप में एक ऐसा डिबेटेबल मुद्दा है जिसको लेकर के आजकल आप हर जगह कहीं ना कहीं कोई ना कोई डिस्कशन करते हुए सुन ही रहे होंगे। रिसेंट में चल रही है घटना agnipath वाली जो योजना चल रही है उसके अंदर भी इसके बारे में काफ़ी सारी बात चल रही है कि किसको pension छोड़नी चाहिए, किसको चाहिए, नहीं चाहिए। तो आइए आज इस pension टॉपिक के ऊपर विषयवार और फैक्ट के बेसिस पर स्टडी करेंगे और जानेंगे कि kya pension dena sahi hai या नहीं। तो ऐसे में सारे फैक्ट्स को स्टडी करना है और अभी आपको इस video को एंड तक ध्यान से देखना है। फिर उसके बाद आपको क्या लगता है, इस video के एंड में मैं अपना कंक्लूजन भी दूंगा, आपको क्या लगता है कि pension दी जानी चाहिए नहीं दी जानी चाहिए, ये आप Comments में बताएंगे, या फिर शुरुआत में आपकी क्या राय थी और video के अंत तक आपकी क्या राय बनी ये भी आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आइए शुरू करते हैं और फैक्ट के बेसिस पर इसको समझना चालू करते हैं। किसी भी टाइम में, किसी भी टाइम फ्रेम में, किसी भी देश में जो लोग होते हैं, जितनी भी पॉपुलेशन होती है उसको तीन हिस्से में बांट सकते हैं। एक जीरो से 18 साल तक, 21 से 18, 18 में मान के चल रहा हूं, ये वो लोग हैं जिनको बच्चे की कैटेगरी में मानते हैं, जो कि कोई काम नहीं करते, पढ़ाई लिखाई करते हैं। 18 से 60 साल के व्यक्ति ये वो लोग हैं जो अडल्ट, जो एक्चुअली में काम कर रहे होते हैं, और 60 प्लस के वो लोग होते हैं जो रिटायर हो चुके होते हैं, यानी कि अब जिनकी रिटायरमेंट है। मेन मुद्दा इन्हीं के ऊपर है। आइए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि हमारे देश में पॉपुलेशन का स्ट्रक्चर क्या रहा है। 1951 में पहली बार, वैसे तो जो सेंसस था पहले से स्टार्ट हुआ, लेकिन आज़ाद देश में 1951 से स्टार्ट हुआ। अगर यहाँ से हम पॉपुलेशन को देख करके चले तो 2001 में 102 करोड़ और 2011 में 121 करोड़ और फिलहाल 2022 की पॉपुलेशन को अगर हम देखें तो 135 से एक करोड़ का अनुमान लगाया जा रहा है। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, ये समझते हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी। लाइफ एक्सपेक्टेंसी का मतलब होता है कि लोग अमूमन कितना जिंदा रहते हैं। शुरुआत में देखेंगे 1950 से 55 के बीच में हमारे देश में जो औसत आयु थी वो 36.6 था। इसका मतलब ये कि औसतन लोग इतना ही जीते थे। मन में सवाल आएगा कि 36, हमने तो सुना है सौ सौ साल जीते थे। इसका मतलब यह है कि उस समय देश में हेल्थ केयर व्यवस्था उतनी नहीं थी, जिसके कारण अगर किसी की तबीयत खराब होती थी तो बच पाना काफ़ी मुश्किल होता था। हाँ, जो स्वस्थ रहते थे वो बहुत लंबा भी जी पाते थे। जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो किसी देश के डेवलपमेंट को शो करता है। जैसे जैसे देखेंगे जिस प्रकार देश आज़ाद हुआ और आगे डेवलप हुआ, आगे होते होते ये एज जो है बढ़ती गई और आज की रेट में 2010 से 15 का स्टैट अगर हम लें तो लगभग 67.6, लगभग 68 साल कोई एवरेज व्यक्ति जिंदा रहता है। एवरेज का मतलब औसत है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सकता है, राइट। विकसित देशों में ये उम्र उससे ज़्यादा है और नॉर्मल देशों में ये उससे कम है। जो अंडर डेवलप होंगे उसमें इससे भी कम होगा। आइए अब हम बात करते हैं उम्र के आधार पर पॉपुलेशन किस प्रकार से पूरे देश में विद्यमान है। तो यहाँ पर मैंने जीरो से लेकर के 19 साल तक ये वो लोग हैं जो बच्चे हैं, पढ़ाई लिखाई और केयर पे जिनका ध्यान होता है। टोटल अगर हम पॉपुलेशन का अगर हम देखें तो लगभग 40.71% जो है वो बच्चे जो कि डिपेंडेंट लोग हैं उस वो आते हैं। फिर उसके बाद अगर हम वर्क फोर्स की बात करें तो लगभग 20 साल से 19-20 साल से लेकर के 59-60 इयर्स तक ये एक एवरेज है, ये ज़्यादा ही होगा, इक्यानवे पॉइंट जीरो पाँच, जो इसमें सैंतालीस माइनस करें तो पचास के आसपास आता है। फिर उसके बाद ये वो लोग हैं जो रिटायरिंग की श्रेणी में है 60 प्लस, ये टोटल बना करके बानवे से लेकर के निन्यानवे तक लगभग आठ प्रतिशत की जो है भूमिका निभाते हैं। अब इस हिसाब से उसी टेबल को अगर हम दोबारा देखें तो हमारे देश में फिलहाल चालीस पॉइंट सात एक प्रतिशत बच्चे हैं, पचास पॉइंट तीन चार परसेंट जो हैं वो एडल्ट हैं जो काम करते हैं, और आठ पॉइंट नौ पाँच प्रतिशत वो हैं जो उम्र दराज लोग हैं, यानी कि रिटायरिंग लोग हैं। किसी भी देश में किसी टाइम पर ये बच्चे और ओल्ड एज, ये वो लोग होते हैं जिनको हम डिपेंडेंट पॉपुलेशन बोलते हैं। डिपेंडेंट पॉपुलेशन बोलते हैं। डिपेंडेंट का मतलब क्या होता है? डिपेंडेंट का मतलब हो गया निर्भर, जो कि खुद अपने ऊपर कुछ नहीं कर सकते। ये जो अडल्ट लोग होते हैं ये जो है इनकी भूमिका निभाते हैं या फिर इनकी देखभाल करते हैं। जो बच्चे हैं उनका ध्यान कौन रखता है? अडल्ट। जो बूढ़े लोग होते हैं उनका ध्यान कौन रखता है? एडल्ट। तो मेन प्रेशर इसके ऊपर होता है और हर समय, क्योंकि ये तीन चीज़ है और ये एक साइकिलिक प्रोसेस है। आज जो बच्चा है कल वो एडल्ट बनेगा, फिर बाद में वो ओल्ड एज बनेगा। यानी कि आज की डेट में अगर हम देखें तो हमारे देश में 50 प्रतिशत यानी कि जितनी जनसंख्या है उसका आधा हिस्सा अडल्ट है, यानी कि वो क्या है, वो वयस्क है जो काम कर रहा है। ऐसी स्थिति में ये जो वयस्क काम कर रहा है ये आज की डेट में 40 प्रतिशत यानी कि आधी जनसंख्या को वो देख रहा है, मतलब आज वो बच्चों को भी देख रहा है और यानी कि आगे के भविष्य को भी देख रहा है, और वो लोग जिन्होंने पहले इस देश के लिए काम कर दिया उनको भी देख रहा है। आज तो चलो ये जवान है तो काम कर रहा है, सैलरी सारी चीज़ें हो रही हैं, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जब ये व्यक्ति 60 साल से ऊपर हो जाएगा, यही अडल्ट जो आज 40 साल का है, कल को जब 60 साल का हो जाएगा तो अब क्या, इसने पूरे देश को सर्व किया जब तक इसका समय था, जब तक ये जवान था, इसने पूरे देश की जिम्मेदारी निभाई, अपने आप को जितना ये सर्व कर सकता था इसने अपनी कंट्री के लिए सर्व किया, कोई इशू नहीं है। आपको नहीं लगता जिस समय, जिस समय वो बच्चा था, जिस समय बच्चा था उसने इसकी जानकारी रखी, जो बूढ़े थे इसने उसकी जानकारी रखी, आपको नहीं लगता इस बंदे ने जिसने पूरे देश को सर्व किया, जब ये बूढ़ा होगा तो ये जो चाइल्ड होगा इसको इसकी, इस, इसको इसका ख्याल रखना चाहिए। आज जब आज आप बच्चों का और बूढ़ों का ख्याल रख रहे हैं तो जब वो कल आप बूढ़े होंगे तो क्या कंट्री के देश की जिम्मेदारी नहीं बनती कि वो आपका ख्याल रखे? क्यों? क्योंकि इस समय अब आप असहाय हैं, अब आप क्या कर सकते हैं, अब आप कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि आपने कंट्रीब्यूशन इस देश में दिया है। आज आप सुबह उठ के सात बजे से लेकर के नौ नौ बजे तक काम करते हैं तो वो सर्विसेज कहाँ जाती है? इसी कंट्री के कंस्ट्रक्शन में तो ही जा रही है, देश निर्माण में ही तो जा रही है। तो कल को जब आपको इसकी ज़रूरत होगी तो क्या देश को आपके लिए कंट्रीब्यूट नहीं करना चाहिए? ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे ये बिल्कुल सही है। जब मैं बात करूँ, अभी जब मैं आपके साथ बात करता हूँ तो ये बात सिर्फ और सिर्फ pension के अंदर सरकारी संस्थाओं की बात नहीं कर रहा, यहाँ पे सरकारी और प्राइवेट दोनों संस्थाओं की बात कर रहा हूँ। थोड़ा ध्यान लगाइए और समझिए, आज की डेट में जो जिन लोगों की इनकम होती है उनकी कई सारी कैटेगरीज हैं। कोई बीस हज़ार भी कमाता है, कोई पचास हज़ार भी कोई कमाता है, कोई पाँच लाख भी कमाता है। जिसकी इनकम बहुत ज़्यादा है, हो सकता है कल को उसके पास इतनी सेविंग्स हो कि कल को उसको किसी चीज़ की ज़रूरत ना पड़े, लेकिन वह जो बीस पच्चीस हज़ार रुपये कमाता है वह तो पूरे दिन की जद्दोजहद में अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार देता है। तो वह उसके बाद जब असहाय होगा तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? जो उस समय का एडल्ट होगा वो तो उसकी जिम्मेदारी नहीं लेगा। तो क्या जिसने पूरा समय अपनी पूरी जवानी इस देश को दी, क्या ये देश अब उसको नहीं देख सकता? बिल्कुल उसको देखना चाहिए, ये किसी भी देश की नैतिक जिम्मेदारी है। तो मेरे हिसाब से pension हर एक बुजुर्ग का सम्मान है, हर एक बुजुर्ग का हक है। आज मैं अडल्ट वर्क फोर्स के अंदर हूं तो मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ ये कहता हूं कि जो मैं काम कर रहा हूं इस राष्ट्र निर्माण में, जो मैंने अभी अपना कंट्रीब्यूशन दे रहा हूं, जिन लोगों ने दे दिया है उनका पूरा हक है कि वो pension ले। कल को मैं जब उस कैटेगरी में जाऊंगा, मेरी अगर कोशिश होगी तो हो सकता है कि मुझे किसी तरह की सहायता की ज़रूरत ना पड़े, लेकिन क्या पता कोई ऐसी स्थिति बने कि भाई मेरे जैसे और भी बहुत सारे लोग हैं जिनको सहायता की ज़रूरत बने, तो उस समय जो अडल्ट होंगे उनको ये कहना कि अरे पैसा तो बेकार जा रहा है, अरे ये तो इस तरह की जो स्टेटमेंट आती है बिल्कुल वेग स्टेटमेंट होती है, मतलब जो हमारी भारतीय संस्कृति है ये उसका ही अपमान है। तो प्रॉब्लम क्या है? What is actual problem? Problem ये नहीं है कि pension देना है या नहीं देना है। आप समझिए, अगर आपके पास आज की डेट में एक करोड़ रुपए हैं और अगर आपकी जेब से सौ रुपए गिर जाएं तो क्या आपको कोई फर्क पड़ेगा? बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ेगा। तो प्रॉब्लम pension नहीं है, प्रॉब्लम है लेस, लेस रेवेन्यू। हमारे देश की इनकम कम है और एक्सपेंडिचर ज़्यादा है, खर्चा बहुत ज़्यादा है और खर्चा बहुत ज़्यादा और इनकम बहुत कम है। ये मेजर प्रॉब्लम है। अगर हमारे देश की इनकम बहुत ज़्यादा हो तो किसी भी तरह के छोटे मोटे pension की से कोई दिक्कत नहीं होने वाली, क्योंकि आप देखिए, क्योंकि pension पूरे 90% लोग यहाँ पर है और केवल कितने लोग, 8% लोग, 8-9% लोग ही बुजुर्ग में हैं। मैंने लाइफ एक्सपेक्टेंसी आपको बताई, लाइफ एक्सपेक्टेंसी में आपने देखा कि 7.6 यानी कि 60 में अगर रिटायर हुए तो 7 साल ही तो आपको pension देनी है, 7 साल के बाद तो वैसे ही अल्लाह को प्यारा हो जाएगा, उसके बाद अब क्या करना है? तो क्या आप इतने समय की भी जिम्मेदारी नहीं ले सकते? तो प्रॉब्लम क्या है, अब उस प्रॉब्लम का क्या सॉल्यूशन है, आइए उसको देखते हैं। सबसे पहला, रिफॉर्मिंग रेवेन्यू सिस्टम। हमें अपने देश के रेवेन्यू सिस्टम को सुधारना होगा, इन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करना पड़ेगा। प्रॉब्लम हमको पता है कि 50% लोग जिस देश के जवान हैं, आप समझिए कि वो देश इतना गरीब कैसे हो सकता है कि जो pension जैसी चीज़ के लिए अपना नाम हटाए।
मोर इन्वेस्टमेंट, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। जो आज का यूथ है उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। यूटिलाइजेशन ऑफ यूथ, जिस देश की आधी से ज़्यादा जनसंख्या जवान है उनको रोजगार ही नहीं मिल रहा है, उनके पास कोई रोजगार ही नहीं है। अगर उनके पास रोजगार होगा, चाहे वो स्वरोजगार हो या किसी तरह की नौकरी हो, तब तक हमारा देश ग्रो कर ही नहीं पाएगा। और जब देश ग्रो होगा तभी तो पैसा आएगा, तभी तो रेवेन्यू जनरेट होगा, और रेवेन्यू जनरेट होगा तभी ये सारी चीज़ें छोटी जान पड़ेंगी। आज की डेट में रेवेन्यू ही नहीं है तो ये सारी चीज़ें हमारे ऊपर एडिशनल बोझ है। एक बड़ी चीज़ वुमेन एम्पावरमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि मैंने जैसे कि बताया कि 50% लोग जो है वो अडल्ट हैं। अगर मैं ये मानूं कि 50% एडल्ट में हमारे देश की 50% जनसंख्या अगर महिला है तो 50% एडल्ट के अंदर पच-, उस 50% के अंदर भी आधी महिलाएं हैं। अगर मैं ये मान लूं कि महिलाएं जो है वह किसी तरह का कोई रोजगार नहीं करती, अगर प्लस माइनस करूं तो अगर 50% महिलाओं को मैंने हाउसवाइफ मान लिया तो बाकी सिर्फ 25% लोगों को पूरे 75% का बोझ सहना पड़ेगा। तो अगर वुमेन एम्पावरमेंट किया जाए और पूरे जो वर्क फोर्स है 50% जो अडल्ट है जिसमें महिला और पुरुष दोनों हैं, अगर उन पूरे का इस्तेमाल किया जाए तो रेवेन्यू एकदम से डबल हो जाएगा। क्योंकि हमको पता है अगर टोटल एवरेज लेके चले तो हमारे देश में अभी भी महिलाएं उस लेवल तक नहीं पहुंची है, कंट्रीब्यूशन उस लेवल का नहीं हुआ है। अगर पूरी इक्वल एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर हो जाए तो हमारी कंट्री दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे बहुत काम करना पड़ेगा। यहाँ पे ध्यान रखना है, जब तक हम अपने यूथ को मजबूत नहीं करेंगे वो किस तरीके से कंट्रीब्यूट करेगा। जब वो कंट्रीब्यूट करेगा तभी जनरेशन होगा प्रोडक्ट का, जब प्रोडक्ट और सर्विसेज बनेंगे तभी तो एक्सपोर्ट होगा। इंपोर्ट, नई टेक्नोलॉजी का, नई तकनीक का, नई व्यवस्था का इंपोर्ट करना पड़ेगा जिससे हम आगे बढ़ पाएँ। और ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, हमें अपने देश में बिजनेस को करने को बहुत आसान बनाना पड़ेगा जिससे हमारे देश के लोग आसानी से बिजनेस कर पाएँ, बाहर के लोग हमारे देश में आकर के आसानी से बिजनेस कर पाएँ, जिससे रेवेन्यू कलेक्शन किसका हो, गवर्नमेंट का। और उसके बाद आप भी पूरे हक से कहेंगे कि यस, pension हर एक व्यक्ति का हक है और किसी भी देश को अगर अपने देश के बुजुर्गों को pension देना पड़ता है तो यह उस देश के लिए सौभाग्य की बात है। अब आप बताइए आपका क्या मत है, आप बताइए आपको क्या लगता है कि क्या किसी देश के बुजुर्ग का pension उसका हक है या नहीं। आप सभी का धन्यवाद। आप अपने विचार को Comments में ज़रूर बताइएगा। इस video को अच्छी लगी तो इस video को ज़रूर share कीजिएगा।